हलो गाईज वेलकम बैक टू दीज चैनल तो फ्रेंड्स इंडियन मार्केट में आपको आईक्यू जीने टर्बो स्मार्टफोन काफी जल देखने को मिल सकता है और यह स्मार्टफोन गाईज काफी इंटरस्टिंग फीचस के साथ आता है और आज किस वीडियो में आईक्यू गाईज चैनल पर पहली बार आई हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले दोस्तों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वाल्टी और डिजाइन के बारे में बात करें तो यह स्मार्टफोन 8 mm thickness 194 gram weight देखने को मिल जाता है बाकी यहाँ पर plastic frame का use किया गया है और आपको back side पे glass production देखने को मिल जाएगी तो build quality इसमें decent रहने वाले है लेकिन आपको यहाँ पर IP64 rating का sport भी दिया जाएगा specification के बारे में बात करें तो आपको IQ Zen & Turbo स्मार्टफोन में इस बार 6.78 inches का flat 1.5 के resolution वाला AMLED पेनल देखने को मिलेगा अफकोर्स 10 bit color size या 10 plus का sport रहने वाला है और बीजल्स वगेरा भी आपको ना के बराबर देखने को मिल जाएगे तो डिस्प्ले की quality content version के लिए definitely काफी बढ़िया होने वाली है और इसमें आपको 120 Hz की higher screen deficit देखने को मिलेगी अफकोर्स LTPO panel नहीं है LTPOS technology देखने को मिलेगी और यहाँ पर 4500 needs की peak brightness का sport भी दिया गया है लेकिन दोस्तों IQ Zen & Turbo स्मार्टफोन basically performance centric device होने वाला है यहाँ पर आपको Snapdragon 8A Gen 3 chipset देखने को मिलेगा 4 mm का processor है 1.5 million तक अन्तुत स्कोर्स देखने को मिल जाते हैं LPDDR 5X RAM UFS 4.0 latest hardware भी देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन में guys आपको BGMI के अंदर 90 fps graphic setting भी देखने को मिलेगी तो नो डाउट यह स्मार्टफोन definitely काफी तगड़ा gaming स्मार्टफोन होने वाला है और इसमें आपको Android 14 out the box देखने को मिलेगी और 3 साल के major OS updates भी दिये जाएंगे केमरा के बारे में बात करें तो definitely यह performance oriented स्मार्टफोन है तो यहाँ पर केमरा decent दिया गया है 50 megapixel का IMX 8A2 main sensor आता है OIS based camera quality decent देखने को मिल जाएगी बाकि 8MP का ultraward sensor आता है और 4K 60 fps तक आप max video shoot कर पाऊगे rear side पे बाकि front पे 16 megapixel का typical center control selfie camera आता है और यहाँ पर आपको full HD video recording का ही sport देखने को मिलेगा बाकि दोस्तों इस smartphone का BT department भी crazy देखने को मिल जाता है IQ Zen & Turbo smartphone में आपको 6000 mh की काफी बड़ी बेटरी देखने को मिल जाएगी और smartphone को charge करने के लिए 80W की wide fast charging का sport भी दिया गया है तो smartphone को आप around 40 to 45 minutes में full charge कर पाऊगे बाकि other details के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको dual stereo speakers मिलेंगे with Dolby Atmos तो sound quality काफी impressive रहने वाली है आपको X-axis linear motor भी मिलेगी IR blaster भी रहने वाला है और इसमें आपको NFC wide van L1 का sport मिलेगा Bluetooth version 5.4 और Wi-Fi 6 का sport भी दिया जाएगा और all features तो यहाँ पर काफी interesting देखने को मिल जाते हैं वैसे pricing के बारे में बात करें तो guys यह smartphone इंडियन market में OnePlus, Node 4, Realme GT60, Poco F6 smartphone को competition देने वाला है आपके friends launching के बारे में बात करें तो IQ Z9 Turbo smartphone guys काफी ज़्यादा chances है कि इंडिया पे आपको next month August के end तक देखने को मिल जाएगा और इसका reason यह है कि friends IQ generally हर साल अपने Neo series के अंदर Neo smartphone को launch करता है और इस साल हमें IQ Neo 9 smartphone देखने को नहीं मिला है सो 30,000 के range में definitely guys IQ Z9 Turbo smartphone launch हो सकता है सो फिलाल दोस्तों यह कुछ information थी IQ Z9 Turbo smartphone के regarding hopefully आपको वीडियो पसंद आए होगा पसंद आए तो like कर देना अपने दोस्तों के साथ share करना and of course guys चैनल पर पहली बार आए हो तो subscribe करके bell icon को जरूर से प्रेस कर लेना मिलते नेक्स्ट टूडियो में बाई बाई टेक कियर